नमस्ते, The Lallantop पर मैं सोनाली हूँ। एक नई Malayalam crime drama film Malik का ट्रेलर यूट्यूब पर अपलोड किया गया है। फिल्म में सुपरस्टार फाफा यानी कि Fahadh Faasil डॉन रूपी किरदार में दिखाई दे रहे हैं। क्या है मलिक की कहानी और क्या है ट्रेलर की खास बातें, आइए जानते हैं। कहानी है सुलेमान मलिक की, जिसके गांव में भूमाफियों का आतंक बढ़ता जा रहा है। भ्रष्ट नेता और पुलिस मिलकर मासूम गांव वालों की जमीनें हड़प रहे हैं। एक दिन तंग आकर सुलेमान इनके खिलाफ खड़ा हो जाता है, ईंट का जवाब पत्थर से देने। वो आसपास के लोगों को एकजुट करने लगता है। धीरे धीरे सबका लीडर बन जाता है। लेकिन जुल्म के खिलाफ लड़ते लड़ते एक वक्त ऐसा आता है जब सुलेमान उन माफियाओं से भी अधिक क्रूर हो जाता है। इतना हिंसक कि फावड़े से किसी की जान लेते समय, जान से मारते वक्त उसकी पलक भी नहीं झपकती। इतनी वहशियत देख सुलेमान की मां उसके खिलाफ हो जाती है, मरने की बद्दुआ दे देती है। खैर, वक्त के साथ सुलेमान की ताकत का नशा टूटता है। सब छोड़ हज पर जाना चाहता है, लेकिन पिछले गुनाह रास्ते में अड़ जाते हैं। पुलिस पकड़कर जेल में डाल देती है। आगे क्या होता है, कौन था सुलेमान मलिक, क्या था उसके इस खूनी संघर्ष का अंजाम, क्या थी उसकी कहानी, जानने के लिए ये फिल्म मलिक आप देखिएगा। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कि ट्रेलर कैसा लगा। मलिक पहली नजर में एक टिपिकल क्राइम ड्रामा फिल्म लग रही है। एक एंटी हीरो की कहानी है जो अच्छा काम कर रहा है, मगर गलत तरीके से। ट्रेलर देखकर दिमाग में अग्निपथ, नई पुरानी दोनों का विजय दीनानाथ चौहान, डैडी या दगड़ी चाल का अरुण गवली याद आता है। फिल्म के निर्देशक ने इस कहानी को केरल के एक व्यक्ति से प्रेरित बताया है जिसकी उन्नीस सौ छियासी में डेथ हो गई थी। कहते हैं जब माइनॉरिटीज पर जुल्म कर उन्हें वहां से निकाला जा रहा था, तब वहां इस व्यक्ति ने सबको इकट्ठा कर सत्ता के विरुद्ध आवाज उठाई थी। फिल्म सुलेमान के पच्चीस साल से पचहत्तर साल के जीवन के दौरान होने वाली घटनाओं पर रोशनी डालती हुई चलेगी। कुल मिलाकर ट्रेलर से मलिक एक रोचक फिल्म प्रतीत हो रही है। उस पर Fahadh Faasil का सुलेमान मलिक का दमदार चित्रण रोमांच में इजाफा कर रहा है। मलिक को लिखा और डायरेक्ट किया है महेश नारायणन ने। महेश मलयालम फिल्म इंडस्ट्री के एक जाने माने राइटर और एडिटर हैं। बतौर डायरेक्टर उनकी फिल्म टेक ऑफ ने भी खूब सफलता बटोरी थी। Fahadh Faasil के किरदार सुलेमान की वाइफ के रोल में है निमिषा सजायन। इनके अलावा जोजू जॉर्ज, Vinay Forrt और दिव्या प्रभा जैसे कई उम्दा कलाकार मलिक का हिस्सा हैं। मलिक को डायरेक्टर महेश हर हाल में थिएटर्स में रिलीज करना चाहते थे, लेकिन कोविड के कहर के कारण उन्होंने अपनी टीम के साथ मिलकर फिल्म को ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर रिलीज करने का फैसला लिया। मलिक पंद्रह जुलाई से Amazon prime video पर स्ट्रीम की जा सकती है। आप देख रहे हैं The Lallantop. मेरा नाम है सोनाली। शुक्रिया।